नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत एक विज्ञापन लेकर आए हैं। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछे जाते हैं। प्रश्न, श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बधाई देते हुए 25 से 50 शब्दों में विज्ञापन लिखिए। ठीक, ये हो गया प्रश्न। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम प्रश्न को ठीक से पढ़कर समझ लेंगे। तो किस, क्या कहा गया कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी इसकी बधाई देने का विज्ञापन तैयार करना है। ठीक, इतना समझ लिया। अब सबसे पहले लिख लेते हैं उत्तर, फिर लिख देते हैं श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बधाई का विज्ञापन। अगर ये आपको बड़ा लगे तो आप सिर्फ इतना लिख दो विज्ञापन लेखन। ठीक, अब ये उत्तर हम कहाँ से लिखेंगे, इसको भी हम प्रश्न से देखकर ही लिखेंगे। फिर आगे पेन, पेंसिल और स्केल, चाहे आप पेन ले लें आप पेंसिल ले लें, स्केल की माध्यम से या स्केल की सहायता से हम क्या करेंगे, एक बॉक्स बना लेंगे। ठीक, मीडियम साइज का या बड़ा, पूरे पेज में ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर उसके बाद हम सबसे पहले हमने लिख दिया स्लोगन, क्या, नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। ऐसे कोई भी लिख सकते हो आप, जो भी आपको अच्छा लगता हो। ठीक, बहुत सारे हैं, कोई भी लिख दीजिएगा। तो हमने इसको लिख दिया। फिर उसके बाद बीचों बीच हम लिख देंगे शीर्षक। शीर्षक क्या है हमारा, देखो सबसे पहले क्या करेंगे हम, स्केल और पेन की सहायता से ये हम लाइनें बराबर खींच देंगे। ठीक, फिर इनको यहाँ से बंद कर देंगे, एक बार इस तरह कर देंगे, इधर से ऐसे ऐसे ये लाइन खींचा, गोला किया, ये इस तरह से किया, ये इस तरह, और फिर ऐसे ही ऊपर कर देंगे। यहाँ से लाइन की, इधर की, और उसके बाद ऐसे बनाया, फिर इस तरह से ही कर दिया, तो मोर पंख बन गए। ठीक है, तो ये बन गई बांसुरी। अब बांसुरी पर हम लिख देंगे सबसे पहले कृष्ण और उसके बाद लिख देंगे हम श्री, तो यहाँ हो जाएगा श्री कृष्ण। ठीक, ये अच्छा भी लगेगा। श्री कृष्ण लिखने के बाद लिख देंगे जन्माष्टमी, थोड़ा सा छोटा, ये ऊपर वाले थोड़े बोल रहेंगे, अगर चाहें तो एक जैसे भी बना दें। उसके बाद लिख देंगे, फिर क्या हो जाएगा, श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पावन पर्व की सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं और बधाइयाँ। ठीक, अब ये हार्दिक शुभकामनाएं और बधाइयाँ दे कौन रहा है, तो सौजन्य से, है ना, यानी जो बधाइयाँ दे रहा है, तो कौन दे रहा है, गोपाल क्लब का खागा आगरा। यानी जो गोपाल क्लब है वो क्या कर रहा है, जन्म श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बधाई पूरे देशवासियों को दे रहा। इसका उन्होंने विज्ञापन तैयार करके दिया। अब ये पूरा विज्ञापन कैसा दिखाई देगा इसको और हम देख लेते हैं।
तो ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। पूरा कैसा दिखाई देगा उसको और देख लेते हैं। जब पूरा विज्ञापन हमारा बन के तैयार हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ये देखो, ये पूरा बॉक्स दिख रहा है, ये स्लोगन, ये शीर्षक, ये बधाई और सौजन्य से, और ये तुम्हारा साथ में चित्र भी उसी के साथ होगा। तो कुछ इस प्रकार से पूरा विज्ञापन बनने के बाद दिखाई देगा। अब हम क्या-क्या सावधानी रखेंगे। एक तो कि ये जब हम शीर्षक लिखेंगे तो हम उसे प्रश्न से ही निकाल कर लिख देंगे तो ये अपना गलत नहीं होगा। और जब भी ये हम स्लोगन लिखें या अन्य बिंदु लिखेंगे तो हमेशा ऐसे शब्दों का या वाक्यों का प्रयोग करेंगे जो आप आसानी से और सरल ढंग से लिख लेते हैं। जो कठिन और मुश्किल लगते हों उनका प्रयोग बिल्कुल ना करें। इससे क्या होगा, आपकी त्रुटियां नहीं होगी या गलतियां नहीं होगी तो नंबर कटने से बच जाएंगे। ठीक है। और हम अब सीखना कैसे है, हम इसी विज्ञापन को दो बार देखकर हम दूसरी कॉपी में बनाएंगे और फिर तीसरी बार बगैर देखकर बनाएंगे और फिर मिलान कर लेंगे और देख लेंगे कौन सी कमियां रहेगी, जो कमियां रहेगी उनका हम सुधार कर लेंगे। तो इस प्रकार से हम दूसरे विषयों का भी अभ्यास कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा विषय हो, शीर्षक हो जिस पर आपको विज्ञापन बनाने में कोई कठिनाई आ रही हो तो वो शीर्षक हमें लिखकर भेज दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा उस विज्ञापन को बनाकर आपके सामने प्रस्तुत कर सकूं। और इस विज्ञापन को बनाने में आपको कितना समय लगा, कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, ये भी हमें कमेंट में अवश्य बताइएगा। और विज्ञापन से संबंधित कोई भी प्रश्न हो उसके लिए भी आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपने विज्ञापन बनाना सीख लिया होगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।